नमस्कार साथियों, मैं जितेंद्र, NIS और World Athletics Level 1 qualified coach. आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि अगर आप sports mei enter करना चाहते हैं तो सबसे पहले स्टेप्स क्या होंगे। आज की इस वीडियो में मैं तीन टॉपिक कवर करने वाला हूं कि आप sports mei enter करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा। अगर आपका बच्चा हो या फिर कोई भी हो तो उसके लिए एज कितना होना चाहिए, किस एज से वो स्पोर्ट्स स्टार्ट करे। और एक और ज़रूरी चीज़, अगर आप जिस भी किसी डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं और आपके डिस्ट्रिक्ट में ग्राउंड भी नहीं है, कोई फैसिलिटी नहीं है, तो आपको क्या करना पड़ेगा। आज मैं इन तीनों टॉपिक्स पे बात करने वाला हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि जब भी मेरी कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए। और मेरी वीडियोस हमेशा रिसर्च बेस्ड और एक्सपीरियंस बेस्ड होती हैं। जितना मैंने अपनी स्पोर्ट्स लाइफ में फील किया है और जितना मैं अभी कोचिंग करा रहा हूँ, बच्चों को ट्रेनिंग करा रहा हूँ, तो क्या-क्या सिचुएशंस झेलनी पड़ती हैं, क्या-क्या फेस करना पड़ता है, वो सारी चीज़ें मैं आपके सामने शेयर करता हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। सबसे पहले हम फर्स्ट टॉपिक जो है हमारा उस पर बात करने वाले हैं। अगर आप sports mei enter करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा। आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट के हों, किसी भी स्टेट के हों, तो आपको सबसे पहले किसी भी एक कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना है। किसी भी बच्चे के लिए सबसे पहला कंपटीशन उसके स्कूल गेम्स होते हैं, मतलब कि वो सबसे पहले स्कूल में पार्टिसिपेट करता है, फिर इंटर स्कूल जाता है, मतलब कि डिस्ट्रिक्ट जाता है खेलने, वहाँ पे पार्टिसिपेट करता है, फिर स्टेट जाता है, फिर नेशनल जाता है। इस तरीके से गेम्स में पार्टिसिपेट करना है। तो बच्चे को सबसे पहले क्या करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। आपके स्कूल में जो भी गेम होता है, किसी भी लेवल पे हो, वो हो सकता है किसी, आ, तीन क्लास चार क्लास के लेवल पे हो, है ना, पूरे स्कूल के लेवल पे हो, तो इस तरह से जो भी गेम होता है तो आप सबसे पहले उसमें पार्टिसिपेट करें। सबसे फर्स्ट लेवल वो है। जब आप वहां पे प्लेस, आ, प्लेस लगाओगे तो नेक्स्ट आपके स्कूल वाले आपकी एंट्री भेजते हैं डिस्ट्रिक्ट गेम्स के लिए। सबसे पहला जो एक हाईएस्ट अचीवमेंट रहेगा वो आपके लिए डिस्ट्रिक्ट गेम्स रहेगा, जब आप डिस्ट्रिक्ट में पार्टिसिपेट करोगे। अब रही बात, कुछ बच्चों के क्वेश्चंस होते हैं कि हमारे यहाँ पे तो डिस्ट्रिक्ट होता ही नहीं है, हर किसी के यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट होता है। तो आपको अपने डिस्ट्रिक्ट में जाके आपका जो मेन स्टेडियम है, आपके जो डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर हैं, हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर डीएसओ होते हैं, डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर, आप उनसे बात करें, वहां पे कोई ना कोई गेम होते होंगे जरूर, क्योंकि हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर कोई ना कोई स्टेडियम होता है। और अगर आपके अं-, आपके वहां पे स्टेडियम भी नहीं है तो कुछ कुछ स्टेट्स के अंदर, जैसे कि हरियाणा है, और, अ, शायद हरियाणा के अंदर ही सीधा स्टेट होता है, दिल्ली के अंदर स्टेट होता है, बट राजस्थान के अंदर डिस्ट्रिक्ट करवाते हैं, यूपी के अंदर डिस्ट्रिक्ट करवाते हैं। तो आपको पहले डिस्ट्रिक्ट खेलना पड़ता है, फिर स्टेट खेलना पड़ता है। बट हरियाणा के अंदर आप सीधा स्टेट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जैसे कि जूनियर नेशनल के जो लिए जो एंट्री जाती है उसके लिए सीधा स्टेट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं।
और नॉर्थ जोन के लिए एंट्री आ जाती हैं तो उसमें आप सीधा पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो फर्स्ट स्टेप है आपके लिए डिस्ट्रिक्ट गेम्स खेलना, वहाँ के बाद में आपको सारी चीज़ें समझ में आने लगेंगी। इसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक था वो था कि अगर आपका बच्चा स्पोर्ट्स करना चाहते हैं, चाहता है, या फिर आपकी एज 30-32 साल हो गई है तो आप क्या स्पोर्ट्स कर सकते हैं। अगर आप अपने बच्चे को स्पोर्ट्स कराना चाहते हैं, ज़रूरी नहीं है आपका बच्चा 8 साल का है तो आप उसे स्पेसिफिक गेम कराएं, नहीं, आप अपने बच्चे को मल्टीपल गेम्स कराएं। अब वो बास्केटबॉल भी खेल सकता है, स्विमिंग भी कर सकता है, जिम्नास्टिक भी कर सकता है और अदर गेम्स भी खेल सकता है, क्योंकि उसकी एज अभी इतनी नहीं है। अगर आपको उसे स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग करानी है तो जब वो 13 इयर्स 14 इयर्स का हो जाए तब आप उसे स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग कराएं, मतलब कि एक स्पेसिफिक गेम में डालें। अगर आप Athletics में डालते हैं तो आप उसका Athletics में डाल के आप इवेंट भी चूज कराओगे। तो आपका बच्चा जब 13 साल 14 साल का हो जाए तो आप उसे स्पेसिफिक इवेंट में डालो कि अब है, अभी इस इवेंट की इसको तैयारी करनी है। तो ये हो गया आपके बच्चा जो ग्राउंड में जाना चाहता है, आप उसे गेम कराना चाहते हो। अब इसके बाद में जिस किसी की एज 28 साल है, 32 साल है, और अगर मान के चलो 19 साल भी है, क्योंकि मेरे पास में ऐसे ऐसे मैसेज, मैसेजेस भी आते हैं जो 19 साल के बच्चे होते हैं और पूछते हैं कि अभी हम गेम कर सकते हैं या फिर नहीं। आप बिल्कुल गेम कर सकते हो, अगर 19 साल 24 साल तक भी आपकी एज है आप बिल्कुल गेम कर सकते हो। बट आपको एक चीज़ का याद रखना पड़ेगा कि अगर आप 2 साल 3 साल के अंदर परफॉर्मेंस दे रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं दे रहे हो तो आप अपना पढ़ाई पे फोकस करें, क्योंकि हर आदमी नेशनल एथलीट नहीं बनता है। और ये चीज़ आपको आपके कोच समझा सकते हैं। जैसे कि मेरे ग्राउंड पे काफ़ी बच्चे मेरे पास में ऐसे आते हैं जिनका बहुत ही वीक पॉइंट्स होते हैं, जो मतलब कर ही नहीं पाते हैं, बट उन बच्चों के अंदर जिद होती है कि हमें करना है। मैं उन्हें कई बार समझा देता हूं कि आप अपनी पढ़ाई पर फोकस करो, क्योंकि आप स्पोर्ट्स में करियर नहीं बना सकते हो। उनके अंदर कुछ दिखता है, मेरे एक्सपीरियंस बोलते हैं, इसलिए मैं उन्हें समझा देता हूं। तो ये हो गया कि अगर आप 32 साल के भी हैं तो भी आप स्पोर्ट्स कर सकते हैं। आप अपने आप को ट्राई करो, अपने आप को, अ, 1 साल दो, 2 साल दो, उसके बाद में आपको सर सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी कि आप आगे कंटिन्यू कर सकते हो या फिर आपको यहीं पे छोड़ना पड़ेगा और अपना, चाहे आप पढ़ाई पर फोकस करो, चाहे अपना किसी भी वर्क पर फोकस करो। ये हो गया हमारा सेकेंड टॉपिक कि आपको किस एज में शुरू करना चाहिए। अगर आपकी एज 29 साल है, 19 साल है, तो क्या आप स्पोर्ट्स कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं। इसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है कि आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट के हैं और आपके डिस्ट्रिक्ट में स्पोर्ट्स होता ही नहीं है और आपके डिस्ट्रिक्ट में कोई कोच ही नहीं है, तो आप क्या करें।
ऐसा कोई भी डिस्ट्रिक्ट नहीं है कि जिस डिस्ट्रिक्ट के अंदर ग्राउंड नहीं हो, स्टेडियम नहीं हो, उनका मेन स्टेडियम ज़रूर होता है और कुछ कुछ स्टेट्स ऐसे भी हैं जिनके यहाँ पे नहीं है। जिनके यहाँ पे नहीं है तो आपको घर छोड़ना पड़ेगा, आपको अपने घर से बाहर निकलना पड़ेगा अगर आपको एक अच्छे लेवल पे परफॉर्म करना है। ऐसा तो है नहीं कि आपके लिए कोई कोच वहाँ पे आके आपको ट्रेनिंग कराएगा, नहीं, आपको खुद जाना पड़ेगा किसी कोच के पास और वहाँ पे जाके ट्रेनिंग करनी पड़ेगी, जिसके लिए आपका पैसा भी खर्च होगा, क्योंकि जब बच्चा बाहर रहता है तो उसके हॉस्टल की फ़ीस, उसके कोचिंग की फ़ीस, उसके इक्विपमेंट की फ़ीस, उसके डाइट की फ़ीस, काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। तो आपको काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ेगा अगर आपको गेम करना है। आपके यहाँ पे कोई फैसिलिटी नहीं है, आपके यहाँ पे कोई कोच नहीं है, तो आपको बाहर जाना पड़ेगा, बाहर जाके ट्रेनिंग करनी पड़ेगी। रही बात आपके डिस्ट्रिक्ट गेम्स, तो हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर कोई ना कोई गेम्स होते हैं और अगर आपको वो भी खेलने का मौका नहीं मिल रहा है तो आपके आसपास में जो भी गेम्स हैं वो खेलो। अगर आपके स्टेट में ऐसी कोई सुविधा है कि आप सीधा स्टेट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं तो आप मेहनत करो इस लेवल की कि आप स्टेट में जाके मेडल लगा सको, स्टेट में जाके पार्टिसिपेट कर सको। हर एथलीट ऐसा होता है जो सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट खेलता है, फिर स्टेट खेलता है, फिर नेशनल खेलता है। और काफ़ी एथलीट्स ऐसे भी होते हैं जिनके कभी डिस्ट्रिक्ट में मेडल भी नहीं आए होते हैं, स्टेट में भी मेडल नहीं आए होते हैं, बट वो मेहनत करते हैं, तीन साल चार साल मेहनत करते हैं, आखिर में आके उनके मेडल्स आते हैं। ठीक है, आप भी आप भी मेहनत कर सकते हो, किसी एक अच्छे कोच के कोच के पास जाके आप ट्रेनिंग करो तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी, क्योंकि वहाँ पे जो बच्चे होते हैं वो एक अच्छे लेवल के परफॉर्मर बच्चे भी होते हैं, जहाँ से आपको सीखने को मिलता है कि हमें भागना कैसे है, हमें अगले किसी लेवल पे कैसे जाना है। तो ये सारी चीज़ें अभी तक जो मैंने आपको समझाई हैं, आशा करता हूँ आपको समझ में आ गई होंगी। अगर आपके अभी भी कुछ क्वेश्चंस हैं तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या फिर मेरे को इंस्टाग्राम पे पर्सनल मैसेज करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।
Do da do da do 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 do da do da do.